हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग और कैसी जब भी आप लोग की हुली उमीद करता हूँ आप सब की हुली बहुत शानदार चल रही होगी भईया हमने तो आज सवेरे से बहुत सारे रंग खेले और आपने भी खूब इंग जॉए किया होगा आप सब को निखिल सर के तरफ से ह कोली की डेरों शुप कामना है वैसे हम आप से जुड़ने का कभी कोई मौका नहीं छोड़ना चाहते हैं एक और जहां हम चाहते हैं कि आप खुश रहें कोई दूसरी और हमें आपके स्वास्त की भी बहुत चिंता है दोस्तों इसलिए आज के ज्यानबाजी के खास अंक मे कैसे है कोरोना वाइरस दुनिया भर में इस वक किस तादात पर फैल चुका है और इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए जल से जल इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और जितना हो सके उतना लोगों में इसको बाटे चलिए दोस्तों विटाउट वेस्टिंग टाइम Let Us Get To The Work What Is Coronavirus असल में करोना वाइरस वाइरसे की एक फैमिली का नाम है It's A Group Of Virus करोना वाइरस की सतह पर छोटे चोटे स्पाइक होते हैं जो की किसी राजा के मुकुट की तरह दिखते हैं इसलिए कोरोना वाइरस को हम ने नाम दिया है कोरोना क्योंकि यह देखने में किसी मु 1960 में देखा गया था, coronavirus को हमने 4 अलगल अलग categories में बाट के रखा है, जिसे हम alpha, beta, gamma और delta इन 4 categories के नाम से जानते हैं, coronavirus सबसे ज्यादा जानवरों में पाया जाता है, और जानवरों से ये इंसान में transmit हो जाता है, मुसीबत तो इस बात की है कि एक बार इंसानों में ये वाइरस आ जाने के बाद ये human to human भी बहुत easily transmit हो जाता है दुनिया में कोरोना वाइरस के अलग-अलग प्रकार के वाइरसेस हमने पिछले 20 सालों में देखे हैं जिसमें साल 2003 में हमने एक पहना वाइरस देखा था जिसका नाम था SARS आपको याद होगा इसने काफी आतंग बचाया था SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome इसने साल 2003 में चाइना में काफी उदम बचाया था उसके बाद फिर एक वाइरस जो की हमने देखा वो था MERS, Middle East Respiratory Syndrome और इस सीरीज का सबसे लेटेस्ट वाइरस जो हमारे सामने आया है वो है ठीक दो मैंने पहले डिटेक्ट हुआ novel coronavirus, yes WHO ने इस वाइरस को एक नाम दिया है दोस्तों COVID-19, I mean COVID-19 मैं आपको ज़रा इसका meaning समझा देता हूँ CO का मतलब होता है Corona, VI का मतलब होता है virus और D का मतलब होता है disease क्योंकि ये 2019 में पाया गया, इसलिए पूरा नाम पड़ा COVID-19 असल में coronavirus चाइना के एक यूबेई प्रोविंस के एक शेयर Wuhan में एक meat market में पाया गया कहते हैं कि ये virus वहाँ पर किसी चमगादण में आया और वहाँ से फिर ये इंसानों में पहलता चला गया हाला कि कुछ लोगों का कहना ये भी है कि ये चमगादणों में नहीं, ये reptiles में पाया गया है मैं आपको बता दू दोस्तों इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता चाहे ये जानवरों में याने चमगादणों में पाया गया हो या फिर ये किसी Reptile में पाया गया हो क्योंकि ये एक Zoonotic Virus है ये बिल्कुल स्पष्ट है कि ये जानवरों से इनसान में आता है अब क्योंकि एक बार ये इनसान में आ जाने के बाद ये इनसान से इनसान में भी काफी ज्यादा फैलता है इसलिए कोरोना वाइरस अपने आप में गंभीर चिंता का विशय है अब कोरोना वाइरस से जुड़े हुए कुछ सवालों के उपर हम ज़रा गौर फरमा ले एक एक करके मैं सारे सवालों को क्लियर कर देता हूँ सबसे पहला सवाल जो इस वक्त दुनिया भर में उठ रहा है कोरोना वाइरस पूरी दुनिया में कितना फैल चुका है कोरोना वाइरस के कितने positive cases दुनिया में है और कोरोना वाइरस के वज़े से कितनी मौते हो चुकी है वेल चिंता का कारण तो है कोरोना वाइरस इस वक्त दुनिया में 90 से भी ज्यादा देशों में फेल चुका है दोस्तों वैसे तो ये एक पेंडेमिक के रूप में अपनी नई छमी बनाता जा रहा है लेकिन फिलाज डब्लू हो ने इसको पेंडेमिक गोशित नहीं किया है कोरोना वाइरस के कुल मिलाकर आज के डेट में 1,15,000 कंफर्म केसे पाए गए है और जिन में मौतों की तादा 3,000 से भी उपर है वैसे अगर देखा जाए तो डेथ परसेंटेज कोरोना वाइरस में 10 परसेंट से भी कम है इसलिए अगले सवाल का जवाब भी ऐसा ही है लोग अक्सर पूछते हैं कि क्या कोरोना वाइरस से डेथ हो जाती है जवाब है not necessary हर बार कोरोना वाइरस से मौत होगी ऐसा जरूरी नहीं है अक्सर कोरोना वाइरस सबसे ज्यादा घातक होता है उन लोगों के लिए जिनकी उमर 60 साल से ज्यादा हो जो की बुज़ूर हो जिनमें डायबेटीज की शिकायत है जिने बुखार है, जिने कोई न कोई chronic disease है या फिर जिनने hybrid pressure की शिकायत है ऐसे लोगों का immunization power कम होने के वज़े से यानि प्रती रोधात्मक् refrakti कम होने के वज़े से कोरोना वाइरस उनमें ज्यादा तेजी से फहलता है फिलाल कोरोना वाइरस सबसे ज्यादा पाया गया है पांच देशों में जिनका नाम चाइना, साउथ कोरिया, जापान, इरान और इटली इस तरीके से बताया जा सकता है यहाँ पर कोरोना वाइरस के केसे सबसे ज्यादा है और कुल मिलाकर कोरोना वाइरस के अमेरिका में इस वक्त 60 से ज्यादा केसे पाए गए हैं अमेरिका में इक व्यक्ति के मृत्यों भी हो चुकी है अब सबसे जरूरी बात क्या कोरोना वाइरस के कोई लक्षन होते हैं किसी इंसान में कोरोना वाइरस यदी है तो क्या से पता चलेगा कि वो कोरोना संक्रमिक है मिल्कुल दोस्तों कोरोना वाइरस के कुछ खास लक्षन होते हैं कोरोना वाइरस से संक्रमिक व्यक्ति को सरदी की शिकायत होती है, उसे सरदर्द हो सकता है, उसे बुखार हो सकता है, उसे खासी की तकलिफ हो सकती है, सीने में जलन हो सकती है, अक्सर जिन लोगों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है उनके लंग्स में आने फेपड़ों में सूजन भी होती है ये कुछ सिम्टम्स है जिससे समझा जा सकता है कि कोरोना वाइरस कैसे आता है अब कोरोना वाइरस से बचा कैसे जाए जो कि काफी मातोपोर्ण है सबसे पहली चीज तो दोस्तों बेसिक हाईजिन क्योंकि ये बिल्कुल सफ़्ट हो कि कोरोना वाइरस के ओपर अभी भी कोई दवाई नहीं बनी है कोई वैक्सिन अभी भी तैयार नहीं हुई है इसलिए प्रिवेंशन इस बेटर देन क्योर बहुत जरूरी है कि हम अपने आपको साफ रखे और संक्रमित लोगों से दूर रखे ताकि हम में ये संक्रमन ना आए सबसे पहली चीज तो ये कि अपने हाथ को कम से कम दिन में पांच बार साबुन से रगड रगड कर धोए ताकि किसी भी प्रकार का कोरोना संक्रमन आपके हातों के रास्टे से आपके शरीद के अंदर न प्रवेश कर जाये दूसरी चीज़ यदी आपको किसी भी प्रकार से खासी या फिर रनिग नोस की शिकायत है तो प्लीज मास्क पहनने से ना हिचकी चाहे और मास्क का पूरा उपयोग करें ताकि आपके वज़े से ये संक्रमन किसी और में न फैले और दूसरे लोगों तक न जा पाए तीसरी चीज हो सके तो नमस्ते कल्चर अपनाते चले और कुछ दिनों के लिए लोगों से काफी क्लोस संपर्क में ना आए हाथ मिलाना गले लगाना इस तरह की चीजों को अगर आप अवाइड कर सकते हैं तो ये काफी सुरक्षित माना जाएगा अब एक और बात कर लेते हैं कि कोरोना वाइरस के वज़े से फिलहाल दुनिया भर में कितना नुकसान हो चुका है वेल दोस्तों अर्थ रवस्ता पे कोरोना वाइरस की एक जबर दस्त मार पड़ी है हम ये कह सकते हैं माना जा रहा है कि कोरोना वाइरस इस बार अपने चपेट में वन ट्रिलियन डॉलर्स की संपत्ती का नुकसान करेगा याने कुल मिला के एक खरब डॉलर्स का नुकसान कोरोना वाइरस के वज़े से पूरे दुनिया में हो सकता है भारत में जितनी software companies हैं मापकरना software नहीं electronic companies जितनी हैं जिने अपने electronic उपकरन चाइना से लाने पड़ते हैं उनको एक भारी नुकसान उठाना पड़ेगा क्योंकि जितने भी electronic उपकरन हैं वो चाइना से आ रहे हैं और चाइना से shipping पूरी बंद हो चुकी है इसके लिए इस बार के quarterly losses थोड़े heavy हो सकते हैं इसके अला रहे हैं इसलिए कोरोना वाइरस के वज़े से विश्म व्यापी स्तर पर काफी बड़े आर्थिक नुकसान पाए जा सकते हैं इसके अलावा दुनिया भर में कोरोना वाइरस के लिए precaution के तौर पर क्या-क्या चीज़े चालो है चलिए इसके उपर भी एक बिनट बात कर ल ही है चायना में कुल मिलाकर 20 करोड बच्चे ऐसे हैं जो इस वक्त धर पर हैं और जिनका स्कूल आना जाना बंदो चुका है देखिए दोस्तों जहां पर भी असेंबली हो सकती है जैसे की स्कूल कॉलेजेस जैसे की मास में प्रेयर्स होती है ऐसे जगह पर कोरोना वाइरस के फैलने के चांसे ज्यादा है इसलिए दुनिया बर की सारी सरकारे इस तरह के कदम उठाने के में मजबूर है इसके अलावा जापान में ओल्रेडी 1.2 करोड बच्चों का स्कूल आना जाना बंदो चुका है और अप्रेल महीने तक उन्हें स्कूल जाना ही नहीं है इसके कोरोना वाइरस से निपटने के लिए टेस्टीन लाब्स बनाए जाएंगे दैन इसलिए इटली में कोरोना वाइरस के चेसे यादा पाए गये है इसलिए italy में 11 विलेजिस एक वारंटाइन कर दिया गया है यानि उनको नज़रबंद कर दिया गया है isolation में रखा गया है इस पर रोक लगाई है साओधी अरब ने हज यात्रियों के उपर रोक लगा दिये जो बाहर से आते हैं और इस वक्त जितने भी पॉरेंट से टूरिस्ट आ रहे हैं चाना या वगेरा कंट्री से उन सब पर रोक लगा दी गई है तो अब एक बात आती है कि भारत में क्या चालो ह वेल जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं इसके दो घंटे पहले तक की रिपोर्ट में आपको दे दू दोस्तों भारत में आज की तारीक में कंफर्म 46 कोरोना वाइरस के केसिस आ चुके हैं जिसमें दिल्ली भी शामिल होने वाला है अब एक खबर मेरे सामने आई थी जिसम जरूरी है कि हर किसी के लिए प्रेक्योशन अपने अपने लेवल पर जरूर बरता जाए अब इसमें एक और बात जो समझने वाली है वो ये कि कोरोना वाइरस के लिए भविश्य में हमको अब आगे क्या करना चाहिए देखिए दोस्तों सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप अवेर रहे और जो जो बेसिक पैरमेटर्स हैं जो कि आपको अपनाने चाहिए जैसे कि हाथ रेगुलर्ली दोते रहें मास्क पहनते रहें लोगों से जरा सी तीन या चार फुट की दूरी बनाए रखें ये प्रिवेंशन ही आपको कोरोना वाइरस के केस में बचा सकता है दुनिया बर की अफवाएं भी उड़ाई जा रहे हैं बहुत से वाटसैप के मेसेजेस ऐसे हैं जिसके वज़े से कोरोना वाइरस को लेकर लोगों की समझ में एक कन्फूजन पैदा हो रहा है मेरी सबसे विंती है कि आप सतर्क रहें और सहीं जानकारियों पे विश्वास रखें विडियो परंतक बने रहने के लिए धन्यवाद आप